है आज हम मनी हैस बरलीन के वेब स्री के बार में रिविईव और उसके हॉड्स rightly के डामिंग के अब्सरी के सब लोग आप वेट करे थे और लास्ट में जाएंगे इसकी बेसिक स्टोर लें और इसके रिव्यू के बारे में So let's come upon its castland इसमें बेगोना वार्गास ने कैमेराउन का रॉल प्लिक है And Samantha Secures ने कैमेली का रॉल प्लिक है So let's come upon its detail यह रिलीज हुई थी 29th of December 2020 तेको इसके टोटल आठ एपिसोड रिलीज हो चुके है जो एक ही सीजन इसका आया है Style, Crime, Drama और Heist की है यह आपको Spanish language में available मिलेगी पर English language में भी Netflix and Hindi language में भी available है जो available है आपको Netflix के platform के उपर ही जो उसका उटेटी platform है I'm deviating 7.3 है out of game और average length हर एपिसोड की 40 to 60 minutes पर डिफर करती है So let's come up all each Hotchins के डामिंग के उपर पहला था एपिसोड 2 में 29 minutes and 14 seconds पर समन्ता का एक पैस्नेट्स में दिखा गया Next आता है एपिसोड 2 में 31 minutes and 15 seconds पर समन्ता का एक पैस्नेट्स में दिखा गया Next आता है एपिसोड 3 में 15 minutes and 54 seconds पर समन्ता का एक पैस्नेट्स में दिखा गया Next आता है एपिसोड 3 में 22 minutes and 01 seconds पर समन्ता का एक पैस्नेट्स में दिखा गया निक्स अथा एपिसोड 5 में 21 minutes and 22 seconds रे बेग ओना और गैस काई पच्छे ग्लीट सिंदिक्षागें निक्स अथा एपिसोड 7 में लड्यक्री एट मिन एट प्रिज़ प्रिज प्रिज़ समनन तक पच्छेट समैं पच्छेट ग्लीट सिंदिक्षागें नेक्स रथा एपिसोर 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 एप पर समन्ता का एक पैशनेट्स में एक लिपसें दिखाए गया है So let's come upon its basic storyline इसमें बर्लीन नाम का एक चोरे तरह उसके पूरी की पूरी टीम में रहती है इसमें डैमियन, काईला, रॉइ, रूस, सुशी यह सब लोग रहते सिर्फ एक एड हो जाती है उनमें जो है, कैमेराण, तो ये एक हैस्ट प्लैन करते है जहांपर हमें दिखाए जाता है कि बहुत बड़ा auction house होता है जो होता है बर्लीन में तो वो बर्लीन में होने के बाद जो और जू भी होते हैं सब लोग स्पैरिश होते हैं तो वो वहाँ पर एक archaeological site को excavate करने के लिए वहाँ पर आ जाती एक church के नीचे Berlin बहुत बड़ा शातिर चोर होता है क्योंकि वो पहले भी Money Heist में बहुत सारे plants में शामिल होता है तो हमें पता चल जाता है कि वो पूरा का पूरा प्लान सेट अप करके आया होता है पहले तो वो एक antique चोर के यहाँ चला जाता है जो एक supplier होता है antique चीजों का supplier illegal बड़ उनके घर में चापा डालकर वहाँ से एक प्याला उटाता है 16th century का उस प्यालों को लेकर वो चोर्ष में चला जाता है और उनको ऐसा जिराता है कि यह चर्ष उससे भी बहुत पूराना है जिससे आप बात कर रहे थे तो वो excavate करने के लिए एक नीचे का वाट रूम डाल देते हैं वाट रूम को excavate करते करते वो प्याला वहाँ पर डाल देता है डालने के बाद हमें पता चल जाता है कि वो पादरी जो होता है वो अब खुद पर एहसास करने लगता है कि नहीं यह चर्ष बहुत पूराना है तो इस वज़े से उनको इस चीज़ को excavate करने के लिए देना चाहिए उससा पर्मिशन उनको दे देता है उनका प्लान होता है कि वहाँ पर एक टवनल होता है जो टवनल डारेक्ली चला जाता है वो आउक्शन रूम के पीछे वाला वो बहुत अच्छा टवनल होता है這樣 और उनके उपर कोई शेक भी नहीं कर सकता तो वही प्लान वो अजमात है जब बहुत सारे हार वहाँ पर होते है आॉक्शन के लास के दिन पर वो लोग चुराते हैं और वहाँ पर उससे पहले वो एक लड़की की पैर में पढ़ जाता है वो है कैमिली कैमिलिया एक्चलि वहाँ पर उस आॉक्शन हाउस के ओनर की ही बीबी होती है इस हुज़े से वो उसके प्यार में पड़ जाता है वो उसको हासिल करना चाहते है पर वो उसके पत्ति के नजरों में उसको गिराना उसका मेन लक्ष होता है तो वो ही प्लैन करता है हाइस्ट के पूरा होने के बाद वो ऐसे प्लैन करता है पर हाइस्ट काम करते ही वो उसके खिलाफी हो जाती है उसको सब पता चल जाता है कि क्या हो जाता है कौन हो जाता है और जब चोर वहां से भागते हैं तब बहुत सारे प्लैन्स पोलिस को पता चल जाते हैं कि शायद स इन Spanish चोरों ने यह से कुछ किया है तो plan execute करते करते बहुत नसीब से वो चोर वहां से भाग ने की पूरी की पूरी कुशिश करके वहां से भाग चले जाते हैं पर जाते हुए वो आपने sketches और कुछ सबूत पूलिस को दे के चले जाते हैं क्योंकि Spanish से एक दो पूलिस वहां प कर रहे होते हैं हाइस को plan करने के लिए उनका होना बहुत ज्यादा important होता है तो इस वेरे से वह वहां पर पूलिस आ जाते हैं और उनको पता चल जाता है कि कौन यह Spanish चोर है वो उनके पिच्छे पिच्छे चले जाते हैं पर वो उनको हाथ नहीं आने देते मस्दिक भी आन होकर एक जगह पर Spanish में मिल जाते हैं लास्ट में कमेली या कमेली वहां पर आती है और बरलीन को ब्लैक में करने की कोशिश करती है पर वो नहीं होता फिर भी बरलीन बहुत बड़ा दिल का होने के साथ वो पूरे के पूरे पैसे कमेली को दे देता है और लास्ट में हम तैंक यू फू वाचिंग दिस्टूडियो को शायद से नेक्स टाइम हमें कोई और एक नए आवाज में नए ढंग में आपको देखने के लिए मिल सकता है तो नए साल में नए वोइस के साथ नए एडिटर के साथ भी शायद से आपको एक नए इन कंटेंट क्रेटर आपक से बहुत सरे एसे वीडियो आते रहेंगे आपके प्यारेशन चानल पर हाँ ठैंक्स वीडियो पूरा देखने के लिए नेक्स्ट हॉट आण स्पाइसी वीडियो के लिए कल मिलते हैं सेम टाइम सेम चैनल बट दिफरेंट सब्जेक्ट के साथ तब तक के लिए गुडबाई आण टेक केर